भारत की कंपनी जो आजादी से पहले से है। नंबर एक, रूह अफ़ज़ा। हम अभी भी गर्मी से बचने के लिए रूह अफ़ज़ा का उपयोग करते हैं। यह 1960 में हकीम हाफिज अब्दुल मजीद द्वारा पुरानी दिल्ली में एक हर्बल मिश्रण के रूप में पेश किया गया था, जब तक भारत को स्वतंत्रता प्राप्त नहीं हुई थी। वर्तमान में रूह अफ़ज़ा को दर्द लैबोरेटरीज इंडिया द्वारा बनाया जाता है, जिसे हकीम अब्दुल मजीद के बेटों ने स्थापित किया है। नंबर दो, प्रसिद्ध होटल ताजमहल पैलेस मुंबई में 16 दिसंबर 1903 को जमशेदजी टाटा द्वारा स्थापित किया गया था। इसे भारतीय आर्किटेक्ट राव साहेब विद्या और एन मिर्जा ने डिजाइन किया था। यह प्रसिद्ध होटल पिछले 120 सालों से भारत की पहचान का प्रतीक रहा है। आज टाटा ग्रुप के पास पूरे देश में ताज होटल एंड रिसोर्ट्स के नाम से कई लग्जरी होटल हैं। नंबर तीन, पार्ले जी पार्ले कंपनी का यह बिस्किट दशकों से आज भी देश का पसंदीदा ब्रांड बना हुआ है। इस बिस्कुट से हमारी कई पुरानी यादें जुड़ी हुई हैं। आज के दौर में भी पार्ले जी टिका हुआ है। देश के प्रतिष्ठित पार्ले ग्रुप की स्थापना सन उन्नीस सौ उनतीस में मोहनलाल दयाल चौहान ने की थी। चौहान को स्वदेशी आंदोलन से प्रेरणा मिली थी। उन्होंने जर्मनी जाकर मिठाई बनाने का काम सीखा और वहां से मशीनरी आयात की। इसके बाद सन 1938 में पार्ले जी बिस्कुट लॉन्च किया गया था। नंबर चार, बोरोलीन। उन्नीस सौ उनतीस में कोलकाता में एक बंगाली व्यापारी गॉड मोहन दत्त ने इस उत्पाद की शुरुआत की। भारत में अभी भी 70 परसेंट लोग अपने हाथ और पैरों को मुलायम रखने के लिए बोरोलीन का उपयोग करते हैं। खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में सालों के बाद यह ब्रांड बहुत प्रसिद्ध हुआ और इसे अंग्रेजी शासन के दौरान भारत की आर्थिक आत्मनिर्भरता के प्रतीक के रूप में माना गया। यह अभी भी भारत में सबसे प्रसिद्ध ब्रांडों में से एक है। नंबर पांच, महिंद्रा। महिंद्रा आज देश की सबसे ताकतवर कंपनियों में से एक है। महिंद्रा आज डीजल पेट्रोल से लेकर इलेक्ट्रिक कारें तक बना रही है। कंपनी के बनाए ट्रैक्टर देश के किसानों का दशकों से विश्वास जीत रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि जब यह कंपनी बनी थी तब इसका नाम महिंद्रा एंड महिंद्रा नहीं बल्कि महिंद्रा एंड मोहम्मद था। भारत की आजादी से पहले बनी यह कंपनी देश की आजादी के बाद दुनिया भर में अपना झंडा फहरा चुकी है। 2 अक्टूबर 1945 को महिंद्रा एंड मोहम्मद के रूप में कंपनी की स्थापना हुई थी। नंबर छह, वाडीलाल आइसक्रीम। वाडीलाल कंपनी की स्थापना सन 1960 में वाडीलाल गांधी ने सोडा फाउंटेन के रूप में की थी। आज यह भारत की दूसरी सबसे बड़ी आइसक्रीम कंपनी बन गई है। शुरुआती दिनों में वाडीलाल हाथ से चलने वाली मशीन आइसक्रीम बनाया करते थे। दूध, नमक और बर्फ को मिलकर बनी इन आइसक्रीम को थर्मस बक्से में घर घर जाकर बेचा जाता था। सन 1926 में वाडीलाल गांधी के बेटे रणछोड़ लाल गांधी ने सोडा फाउंटेन और आइसक्रीम के रिटेल स्टोर की शुरुआत की।